हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ खट्टा तीखा और बहुत ही चटपटे नाश्ते की recipe शेयर करने वाली हूँ, जो कि आप बना के ही आपके मुंह में आ जाएगा पानी। आप खाएंगे तो पेट तो भर जाएगा लेकिन आपका मन नहीं भरेगा। तो आइए नाश्ता शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने 2 कप पोहे डाले हैं। इसको अच्छे से मैंने टॉवल से साफ़ कर दिया है और उसके बाद हमें इस टाइप से ग्राइंड कर देना है। ज़्यादा हमें ग्राइंड नहीं करना है, जैसे सूजी होती है इस टाइप से। फिर मैंने एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल के और जीरा डाल दिया है और थोड़ा सा पानी डाल दिया। 2 कप हमने पानी डाला है, 2 कप हमने poha डाला है, मेज़रमेंट सेम रहेगा। उसके बाद मैंने चिली फ्लेक्स डाला है और थोड़ा सा मैंने इसमें नमक डाला है। तो बच्चों को अगर देंगे तो आप मिर्ची थोड़ा सा कम कीजिए। और उसके बाद मैंने पोहे डाले, जैसे पानी में उबाला है तो हमें पोहे डाल देने और हमें इसको अच्छे से मिक्स कर देना है, जैसे इसकी गुठलियाँ ना रहे, इसमें अगर लंग्स ना रहे तो हमें बाइंड करने में प्रॉब्लम हो जाएगी। तो इसके कारण हमें इस टाइप से अच्छे से हमें मिक्स कर देना है, एक डो जैसे बना के तैयार कर देना है। पानी अच्छे से सूख रहा है और ये देखिए डो भी बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। और उसको हमें ठंडा करने के लिए रख देंगे। ये देखिए बन के तैयार हो गया, हमें अलग से रख देंगे ठंडा होने के लिए। फिर हमें एक दूसरा पैन लेंगे, इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के, थोड़ा सा जीरा डाल के और मैंने बॉयल किए हुए आलू ये डाल दिए हैं। और उसके बाद मैंने हरा धनिया डाल दिया है और हरी मिर्ची मैंने एक ही चॉप करके डाली है, कुछ ज़्यादा ही तीखा हो जाएगा। उसके बाद मैंने चिल्ली फ्लेक्स भी डाला है और मैंने नमक 1 चम्मच स्वाद अनुसार के हिसाब से डाला है। आधा चम्मच मैंने लाल मिर्ची डाली है, आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाला है। फिर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। जैसे मिक्स हो जाए तो हमें इसको भी ठंडा करने के लिए रख देंगे और उसके बाद गैस बंद कर देंगे। और हमें एक बाउल में ये जो हमने पोहे वाला जो हमने बनाया था मिश्रण, वो हम इसमें डाल देंगे। फिर इसको अच्छे से बाइंड करने के लिए मैंने 1 चम्मच बेसन डाल दिया है और उसको भी मैंने अच्छे से हाथ की मदद से मिक्स कर देंगे। तो अच्छे से मिक्स हो गया है। और उसके बाद हमें हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगाएंगे। ऑयल लगा के एक एक लोई जैसे नॉर्मल हम लेते हैं इस टाइप से लोई लेके इसको हमें अच्छे से खोल के और जो हमने आलू का मिश्रण बनाया था वो हाथ में लेके एक राउंड शेप डाल के और इसको अच्छे से डाल देंगे, जैसे हम लोग कचौड़ी बनाते हैं। लेकिन ये कचौड़ी नहीं है, ये बहुत ही पोहे का ज़बरदस्त नाश्ता है। ये देखिए इस टाइप से हमें बना के तैयार कर देना है, अलग से प्लेट में ये रख देंगे। तो सारे हमें नाश्ते बना के इस टाइप से तैयार कर देने हैं। फिर मैंने एक पैन लिया है, इसमें मैंने पानी डाला है, इसको स्टीम के लिए रख देंगे। तो इसके ऊपर एक प्लेट रख के और इसके ऊपर मैंने ये डाल दिया है और ढक्कन लगा के 5 मिनट के लिए छोड़ देंगे। और ये बन के देखिए बिल्कुल तैयार हो गया है। और उसके बाद हमें थोड़ा सा एक पैन लेंगे, थोड़ा सा ऑयल डाल के फिर हमें इसमें राई डालेंगे और जो हमने कटलेट बना के तैयार किए थे पोहे वाले, तो हमें ये एक एक करके इसमें डाल देना है। और उसके बाद हमें इसमें हरी लाल मिर्ची डाल देनी है और हल्दी पाउडर डाल देना है। और उसके बाद हमें सूखा धनिया भी डाल देना है और हरा धनिया भी डाल देना है। अगर आप बच्चों को देंगे तो अगर आपके बच्चे मिर्ची ज़्यादा नहीं खाते हैं तो आप स्किप भी कर सकते हैं मिर्ची, क्योंकि हर एक में मिर्ची ज़्यादा डली है, क्योंकि ये नाश्ता ही बहुत स्पाइसी पसंद आता है, ये बहुत टेस्टी लगता है खाने में। आप ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए, क्योंकि मैंने ट्राई किया, मेरे को बहुत अच्छी लगी है। और आप कमेंट में मुझे बताइए कि ट्राई किया है और आपको कैसी लगी है। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। जो न्यू है वो सब्सक्राइब करें और फॉलो करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye, thank you.